प्यार, ओ एफास है जो हर किसी को नहीं होता प्यार ओ मैसूस है जिसके अंदर खो जाने को दिल करता है यही एक ऐसास है जो मैं आपको बताना चाहता हूँ साम का समय था, मैं अपने दोस्त का इंतिजार कर रहा था इस्टेशन के बाहर हम लोग का बाहर कहीं गुमने जाने का प्लान था और मैं जल्दी पहुँच गया था कुछ समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूँ मैं इस्टेशन के पास जा के बैट गया तब ही कुछ ऐसा हुआ कि मेरी जिन्दी एक अलग मोड लेने वाली थी इस्टेशन की तरफ मैं देख रहा था कि मेरा दोस्त आया की नहीं तब ही अचानक मेरी नजर एक लड़की पर बड़ी वो जो वक्त था मैं पुरी तरफ कुछ देर के लिए थमसा गया था मैं सब भूल लिया था कि मैं क्या हूं क्यों हूं और कहा हूं बस मिरी यांखे उस लड़की की तरफ से हटीन नहीं रही थी और इस तरह मैं उसे देखता ही जा रहा था उसकी मासुम चहरा उसकी छोटी छोटी आंके जैसे मानो की कोई परी हो उसको देख के पहली नजर में मानो दिल को कुछ होने लगा था क्या वो प्यार था मुझे नहीं पता बस दिल बोल रहा था कि मेरा दोस्त कुछ देर बाद आए या ये वक्त रुख जाए मुझे उसका नाम जानना था उसके बारे में बहुत कुछ पता करने को दिल कह रहा था लेकिन कैसे करो ये समझ ही नहीं आ रहा था जब कुछ समझ नहीं आया तब मैंने बस भगवान से प्रातना किया कि मुझे ये लड़की मेरी जिंदगी में चाहिए वो जा रही थी मेरी आखों से दूर मुझे रोकना था उसे उससे बाते करना था उससे दोस्ती करनी थी और उसे अपने दिल की बात बतानी थी लेकिन कैसे यही सवाल बार-बार मेरे मन में आ रहा था और मुझे बेचैन किये जा रहा था मैंने फिर सोच लिया कि मेरी आखों से दूर होने से पहले मुझे इसका नाम पता चल जाए तो मैं इसे अपना बना लूँगा और सायद भगवान ने यह उसे भेजा होगा मेरे लिए यह मैं समझूँगा तभी भगवान ने चमतकार कर दिया पीछे से आवाज आई प्रिया मैं आहां हूँ फिर वो पीछे देखी तो मैंने देखा वहाँ से एक लड़की आवाज दी और वो उसके पास चली गई तभी मैं समझा उस लड़की का नाम प्रिया था मैं खुस हो गया और उस लड़की का मन ही मन धन्यवाद बोलते जा रहा था च्योंकि उसी के वज़ा से मुझे उसका नाम पता चला था बस तभी मैंने ठान ली अब उसे अपना बनाना है उसे अपनी जिंदगी मिलाना है फिर तभी मैं उसके पीछे जाने लगा कि अचानक ही पीछे से एक हात आया पीछे देखा तो दोस्त आ गया था अब मैं क्या करूँ समझ नहीं आ रहा था मैं क्या बोलू उससे कैसे मना करूँ उससे कैसे जाऊं मैं उसके पीछे मैं इसी सोच में लग रहा था तब तक वो मेरी आखों से दूर जा चुकी थी दिल मानो रोने लगा था और तभी मानो ऐसा लगा कि जैसे सब कुछ एक सपना था और आखी खुल गया तो सपना तूट गया मैं वहाँ से चला गया अपने दोस्त के साथ लेकिन पूरी राते उसी के बारे में सोचता रहा मानो मेरा दिल अब उसकी ख्यास से निकलने का तयार ही नहीं था दूसरे दिन मैं कालेज के लिए तयार हो गया और मैं कालेज पहुंचा और बेंच पे जाके बैट गया तभी दोस्त ने बुलाया और कहा देख अपने कालेज में एक नई लड़की आई है मेरा मन अभी भी उससी की ख्यालेओं में डूबा हुआ था आखों से उसका चैरा मानो हटी नहीं रहा था वो बार बार मुझे आवाज दिये जा रही थी तभी मुझे गुस्ता आया और पीछे उससे बोलने ही जा रहा था कि मैं रुक सगया मेरी नजर मानो की फिर से एक बार सपनों में चला गया मैंने देखा की वह वही थी मानो जैसे मेरी खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहा मैं खुद को रोक नहीं बा रहा था और मेरे समझ में नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूँ क्या बोलता मैं बस जाके अपने दोस्त के गले लगा लिया और हसने लगा तभी पता चला वहीं वह लड़की नहीं आई थी जो कालेज में आज पहला दिन आई थी मैं तो मानो हवा में उड़ने लगा फिर मैंने एक दिन अपने दोस्त को बताया कि ऐसा ऐसा है उसने कहा जा के बोल दे उसे अपने दिल की बात लेकिन मैं डरता था कि वह क्या कहेगी क्या लगेगा उसे यह सोच के मैं हमेशा रुख जाता था मैं सोचने लगता था कि कहीं हो मेरी बाते सुनके मुझसे दूर ना चाहे मैं उससे दूर नहीं जाना चाहता था मुझे ऐसास हो गया था कि सायद वो भी मुझे पसंद करती थी लेकिन हो कभी कुछ नहीं कहती थी उससे लगता था कि मेरे मन में उसके लिए कुछ नहीं है लेकिन ओ क्या जाने कि उसे पहली नजर में देखके ही मैंने उसे अपना दिल दे चुका था दिन बीटते गए हम लोग एक अच्छे दोस्की तरह साथ साथ रहते और बाते करते थे लेकिन ना कभी मुझे हिम्मत हुआ उससे कुछ भी कहने का और ना ही उसे वक्त बीट गया और इस तरह हम लोगी पढ़ाई पूरी हो गई लेकिन मेरे दिल में उसके लिए अभी भी पहला और आखरी प्यार था और सायद उसके लिए भी और इस तरह से हमें सबको अलग-अलग कमपनी में जौब लग गई तब ही बस एक दिन मैंने सोच लिया कि अब बस मैं उससे कल जाके अपनी दिल की बात पता दूँगा मैं अगले दिन सुवा उठा और मैंने उसे फोन किया और उससे कहा कि मुझे मिलना है उसने मिलने के लिए हाँ कर दिया और इस बास से मुझे बहुत खुशी मिला वही चोटी-चोटी आखे और चेहरे पो वही प्यारी सी मुसकान, मानो ऐसा लग रहा था गी, वह पहला दिनो जब मैंने उसे पहली बार देखा था, वह धीरे-धीरे आ रही थी, मैं तो बस उसे देखता ही जा रहा था, फिरो पास आती है, फिरो मेरे सामने बढ़ जाती है तभी बस मैंने उससे कहा कि मुझे कुछ कहना है उस फिर तभी उसने भी कहा दिया कि मुझे भी कुछ कहना है तुम्हें मैं खुस हो गया मुझे लगा कि आज ओभी अपने दिल की बात बोल देगी फिर मैंने उससे कह दिया कि तुम पहले बोल दो उसने तो पहले मना किया पहले बोलने से लेकिन मैंने ही जिद कर दिया कि पहले तुम बोलो और वो बोलने जा रही थी मानो मेरी सांसे रुख गई थी उसकी बाते सुनने के लिए सब कुछ थमसा गया था बस ऐसा लगा मैं और वो और कुछ नहीं है आसपास फिर उसने अपने बैक से एक कार्ड निकाला और दिया मुझे वो जो पल था वो ही पहला पल जब मुझे लगा कि मेरा सपना था और वो तूट गया उस कार्ड में उसकी साधी कामंतर था बस फिर क्या था सब कुछ वही रुग गया साध मैंने बहुत देर कर दी उससे अपनी दिल की बाते बताने में साध बहुत ही बहुत ही देर कर दी थी फिर उसने मुझे से पूछा कि तुम क्या कहना चाहते थे मैं क्या कहता तब मैंने बात बदल दी और वो चली गई और मैं वही बैठा रहे गया मुझे उसे अपना बनाने का बस एक सपना इस था सायत जो एक समय पे आके तूट गया ओ आज का दिन और पहला दिन मानू क्यों आया था मेरी जिन्दगी में अब तक एक बात समझ नहीं आया पहला दिन भी एक सपने की तरह आयी और कुछ दिर बाद तूट गई और आज का एपल जो फिर से एक सपना बन कर एक ही पल में तूट गया इसलिए दोस्त कभी भी अपनी दिल की बात बताने में देर ना करो वरना इतना देर हो जाता है अपने प्यार को बस सपने में ही अपनाना पड़ जाता है तो वेडियो पसंद आई हो तो लाइक करना कमेंट करना और अपने दोस्तों साथ सेर जरूर करना और हाँ अगर किसी से प्यार करते हो तो उसे जाक अपने दिल की बात जल्दी से जल्दी सेर कर दो वरना देर हो जाएगी तो मेरी कहानी की तरह साइद आपके साथ भी हो सकता है